पिहोबा में पशुपतिनात मंदिर ये कैसा मंदिर है जो कि पूरे देश में एक ही है इस मंदिर के अलावा पूरे देश में पशुपतिनात मंदिर नहीं है इसलिए इस मंदिर की महतवता बहुत ही अधिक बढ़ जाती है और इस मंदिर में हर रोज सेकडों की संख्या में पूजा अर्चना करने आते हैं इस मंदिर के मुख्य द्वार के सामने शिप जी का मंदिर है जो की मुख्य रूप से मंदिर के सेंटर में हैं इसके अलावा इस मंदिर में हनुमान जी का मंदिर है मार स्वस्वती का मंदिर है गोरी शंकर का मंदिर के अलावा और भी कई मंदिर इस्थित हैं इस मंदिर का संचारन बावा शवर्णाथ संस्था चिलाती है इस संस्था का मैत वो पूरे विश्मे अतिमानने है इस मंदिर के नीचे एक सुरंग भी है कहा जाता है कि बावा शवरणात इस सुरंग में तपस्या क्या करते थे और ये सुरंग आज भी मंदिर के नीचे मौजूद है इस मंदिर के साथ ही बावा शवरणात का डेरा है जापा गरीगों की साहता की जाती है मंदिर की सेवा दारुद्वार हर रोज कई बार सफाई की जाती है और इस मंदिर में जाते ही इसकी सफाई देखने योगे होती है इसलिए लोग अपनी भावणाओं को लेकर इस मंदिर के दर्शन करने के लिए सेक्ड़ों की तदाद में हर रोज आते हैं इस के अलावा बावा शवरणाद संस्का दो स्कूल भी चलाती है एक बावा शवर्णाठ सीनिर सेकंडरी स्कूल दूसरा बावा शवर्णाठ मॉडल स्कूल इन दोने स्कूलों के फीस नाम मात रहे और यहाँ पर अधिकतर गरीब घरों के बच्चे पढ़ने आते हैं इन दोने स्कूल का रिजल्ट हमेशा सत प्रतिशद आता है लोगों की म देश में पशुपतिनात मंदिर को पिहोवा में होना पिहोवा का गोरब बन जाता है। यहां पेवा तेरत पर पशुपतिनात महदेव के दर्सन कर सकते हैं। इस मंदिर के द्वारा बाबा सुर्णनात महादेव विज्या मंदिर है। जो मंदिर के तरफ से ही चलाया जा रहा है। इस मंदिर में कितने लोग आते हैं कितने भगत आते हैं इस मंदिर में सेंकडो भगत हर रोज दर्शन करने आते हैं मंदिर के एक कोने में दक्षिन मुख्य हनुमान जी का मंदिर है जो बड़ा ही विश्व परशित है अनेक भगतों के यहां पे कारिया बनते हैं और दक्षि अस्ट धार्तु की यहां पर भगवान हनुमान जी की नूर्ति है। इसके अलावा कौन-Kौन से मंदर है इसे मंदर मीड़ी? इसके अलावा माता सरस्पती का मंदिर है शिव परिवार है और सत्चा नाराइन भगवान गनपती और सनी देव जी की यहाँ पे सनी शीला है जो भगत लोग आकर के विशेश विशेश दिन में यहाँ पे भजन पूजन करते हैं। बाबा सरणनाथ जी जो कई सेंकडों साल पुराने यहाँ पे एक साधू के रूप में थे उन्होंने महादेव की यहाँ परिस्थापना की और यहाँ पे बाबा सरणनाथ की गुपा है जिसमें जो है बाबा सरणनाथ जी तपश्चा करते थे आज भी जितने भी परकार के मं मंदिर बनते हैं वो किसी न किसी मतलब स्वार्थ से बनते हैं यह मंदिर एक ऐसा वो है जो तीरत के उपर बनाया गय था विशेश तोर पे साहधना के लिए यहाँ पे बाबा समनात जी ने तपश्या की है और यहाँ पे आने वाले भगतों के कारिया सिध होते है ओ मंगलम भ